अलो गाइज वेल्कम टुश्वेता ग्लासेज यूट्यूब चैनल एंद इस श्वेता तोमर ऐसे हैं आप सब लोग चलिए चैक्टर हम लोग स्टार्ट कर चुके हैं डाटा हैंडलिंग के एक्सरसाइज 3.1 के क्वेशन नमबर 124 कल की तास में हमने कंप्लीट है आप सभी लोगों ने वह वीडियो देख ली होगी अगर नहीं देखी है तो पहले आप उस वीडियो को देखिये देन उसके बाद उसके आगे के क्वेशन करेंगे क्योंकि ये उसके आगे के questions है कल हम लोगों ने 1 to 4 किये थे आज 5 to 8 questions करेंगे ठीक है चलिए देखते है क्या है question number 5 question number 5 following table show the points of each player forward in 4 games यानि A ने कितने point बनाए है हर game में B ने कितने point बनाए है और C ने कितने point बनाए है ठीक है अब इसके भिहाब पर आप आप लोगों से question पूछे गए है क्या question पूछे गए है चलिए देखते है first question क्या है first question है आपका find the mean to determine as average number of points per game क्यानि सबका क्या बताना है आपको mean बताना है A का भी B का भी और C का define the mean to determine A's average sorry A की average का आपको mean बताना है तो mean is equal to हम लोगो ने क्या सीखा था sum of numbers और नीचे total number ठीक है तो sum of numbers क्या हो जाएगा बाई जितने एक है 14 प्लस 6 प्लस 10 प्लस 10 गिवाइड़ बाई 4 गेम खेलें ठीक है उपर का जब हम टोटल करेंगे 14 16 और यह 10 है और यह 10 10 20 20 और 20 40 40 और यह 10 50 50 upon 4 हो गया ठीक है अब इसको जो डिवाइड करोगे तो 12.4 प्लस निकल कराएं आपका मीन क्या निकल कर आया एक आवरेज का मीन क्या निकल कर आया 12.4 प्लियर नेक्स पॉइंट देखिए तो उसमें यह पूछा है क्योंकि इसलिए पूछा है क्योंकि एक गेम में उसको 0 marks मिलें या points मिलें अच्छे यह हमेशा ध्यान रखो गेम तो उसने 4 खेले है ना ऐसा तो नहीं बोला उसने कि 3 गेम्स खेले है तो जो एवरेज निकालोगे जो मीन निकालोगे वो तो 4 गेम का ही निकालोगे भै मैने 4 इनिंग्स खेली चार इनिंग में 13 में तो मैने बहुत अच्छे score मारे और 8 में में यहां पर भी उसने किसी भी इनिंग में कितने रन मारे हैं चाहे जीरो ही मारे हैं लेकिन इनिंग बोस की काउंट होगी क्या लिखा हुआ question में यही पूछाए कि आप उसको 3 से divide करोगे कि 4 से divide करोगे तो हम क्या लिखेंगे बी प्लेइड इन आल प्लेइड वर गेम्स ठीक है तो वी विल दिवाइड तोटल पॉइंट्स तोटल पोइंट्स क्या आपका answer हो जाए question number 2 का answer हो जाएग तो नेक्स्ट पॉइंट्स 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 क्या दिया हुआ है अगर बी ने सारे गेम खेले हैं आप मीन कैसे निकालोंगे यहाँ प्लास क्या जाएगा तियिकन अगर इन्यक छलोंगे जीनिककले निकालने का वही तरीका है और低 आइस क嗎 next वाला देखने, who is the best performer, कौन है भही best performer, कौन होगा best performer, best performer हम तीन में से ही निकालेंगे, तो हमने एका निकाला था, कितना आया था, एका 12.4, एका हमने निकाला, 4.5, अब C का भी निकालना पड़ेगा पहले, ठीक है, इसा करेंगे, we have to find the average of C, हमको C का भी average निकालना पड़ेगा, ठीक है, आप देखो, C को हम 3 से डिवाइड करेंगे, और 3 ही count करेंगे, क्यूं करेंगे, हाँ देखो, C ने एक game खेला ही नहीं है, ठीक है, C ने एक game खेला ही नहीं है, इसलिए जो उसका average निकालेगा, वो 3 से डिवाइड होके निकाले, ठीक, क्या क्या है, 8, 11, और 13, mean is equal to 8 plus 11 plus 13 divided by 3, answer क्या आएगा, 32 upon 3, और point में आएगा, 10.67, ठीक है, तो पूछा आप क्या है, क्या लिखेंगे, according to question, according to question 4, A is the best performer, ठीक है, क्या लिखेंगे, A is the best performer, among 3, ठीक है, समझ में आगया ना question, कोई problem, नहीं है, चल्ड़, next question, the marks out of 100, obtained by a group of student in a science test, are 85, इतने, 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 यानि कितने है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10, 10 students के ये marks है, science के 100 में से, सबसे पहले क्या पूछा है, सबसे पहले पूछा है, highest and lowest marks, obtained by the student, क्या लिखेंगे, the highest marks, highest, highest कितने हैं, यहां मुझे 95 दिख रहे है, highest, इतने highest कुछ नहीं है, ठीक है, and lowest, lowest कितने है, lowest मुझको यहां 39 दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ठीक है, आप देखो, second question क्या है, second question है, range बताओ, तो range कैसे निकालते थे हम, highest marks, minus lowest marks, है न, ऐसे ही निकालते है, highest था 95 और lowest था 39, तो range कितनी निकल कर आएगी, रावजंदी से 15, ठीक है, आप क्या पूछा है, mean mark obtained by the group, अब mean निकालना है, सब का, क्या करना होगा, सब को पहले लिखते है, total करना होगा, okay, marks लिकते, 55, 76, 90, 85, 35, 76, 90, 85, 39, 95, 49, 48, 56, 95, 48, 6, 95, आप sequence में भी लगा सकते है, इनको पहले, 51, 75, ठीक है, 175, और divided by किस से करोगे, बताव जल्दी से किस से करोगे, 10 से, क्योंकि, number of students जो है, वो 10 है, ठीक है, आप जब उपर वाली सब का आप टोटल करोगे, तो आपका टोटल आएगा, 730 divided by 10, जा लिखो, mean is equal to, 0 से 0 कट कितना आगया, mean average 73 आगया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक के लिए, highest, minus, lowest, clear, Mexico, the enrollment in a school during 6 consecutive years was as follows, जनी 6 consecutive साल में, enrollment हुए school में, इतने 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 थे, find the mean enrollment of the school for this period, इस पूरे period में mean क्या होगा, तो mean is equal to आप लिखोगे, 1555 plus 1670 plus 1750 plus 2013 plus 2540 plus 2820, और divide किसे करोगे, अटाव जंदी से किसे divide करोगे, divide करोगे 6 से, ठीक है, अब जब आप इनको सब को plus करोगे न, आप थुद plus करके देखना, यह ने plus पहले से खिया हुआ है, okay, divided by 6 आएगा, और जब इसको solve करेंगे, तो आपका जो answer आएगा, 5, 8 आएगा, तरके आप divide कर लेना इसको, okay, problem अगर होती है, तो ऐसे divide कर लेना, 6 बंजा 6, 6 तूजा 12, 3 लिखा, 0, 0, फिर 4, ठीक है, यह बार, 5 आएजा 14, और यहां पर 8, 6 तूजा, okay, यह ना यह answer, ठीक है, यह आपका answer आगया, क्या लिखोगे, the mean enrollment, of the school, for this given period, is 2050, ठीक है, यह आपका answer आगया, चलो अफटा फट से बताओ, मुझे वीडियो आपको कैसी लग रही है, जल्दी जल्दी बताना, कैसी लग रही है वीडियो, the rainfall in a city on seven days, यानि साथ दिन में इतना इतना rainfall हुआ रोज, जिसको record किया गया, find the range, of the rainfall in the above data, तो range निकालने के लिए, कुछ नहीं करना है हमको, सबसे कम कब हुई है बारिश, सबसे कम कब हुई है, आप लोग बताओ कि मुझे, कि सबसे कम बारिश कब हुई है, सबसे कम बारिश हुई है, Thursday को, सबसे ज़्यादा बारिश हुई है, Friday को, 20.5-0 points, आई भी आपका range निकालने, ठीक है, range निकलकर आ गई, clear हो गई न बात, अब निकालना है mean, तो mean निकालो, क्या करेंगे, sum of all observations, sum of all observations, और number of observations, ठीक है, अब जब आप सबको plus करोगे, आपको वो 0 भी लिखना पड़ेगा, ठीक है, ऐसा नहीं करना कि आप 0 नहीं लिखोगे, क्यूंकि भाई बारिश तो count की गई है न, इसलिए आपको लिखना भी पड़ेगा, जितनी बार आया है उतनी बार लिखना पड़ेगा, ठीक है, कितने हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, इस सारे को 7 से divide कर दो, जब आप इसको plus करोगे तो आएगा 41.3 divided by 7, और आंसर आएगा आपका 5.9 meter, इतनी बारिश हो गई, ठीक है, एक्स एकोग, On how many days was the rainfall less than the mean rainfall, कॉन से दिन जो rainfall है, वो mean rainfall से कम है, ठीक है, तो कॉन-कॉन से दिन कम है भाई, देख लेते हैं, यहां पर भी दिख रहा है हमको, यहां कम है, यहां कम है, यहां कम है, यहां भी कम है, तो कितने दिन हो गए, total five days हो गए ठीक है अब five days कौन-कौन से हो गए Monday हो गया, Wednesday हो गया, Thursday हो गया, Saturday और Sunday यानि केवाल एक Tuesday और Friday बच गया, हम भी ही लिख देंगे, क्या लिखेंगे, we may observe that for five days, that is Monday, Wednesday, Thursday, Saturday, Saturday, and Sunday, the rainfall was less than the mean rainfall, clear? ठीक है ना? समझ में आ रहा है सबको, बताओ जल्दी से आ गए इतने questions, समझ में सबको, कोई problem हुई है किसी को, नहीं हुई ना? चलो जल्दी से फटाफट से like, share, subscribe कर लो, और अपनी queries के लिए आप यहां मुझे follow करके, यहां मुझे follow करके, यहां मुझे follow करके, आप अपनी queries को पूछ सकते हो, telegram channel का link मैं नीचे description में दिया हुआ है, यह logo है, फितर classes अगर आप YouTube पे डालोगे, तो यह logo आपको नदाएगा, अगर आप classes regular करना चाहते हो, classes आपको पसंद आ रही है, तो फटाफट से like कर लो और subscribe भी कर लो, ठीक है? Facebook पर भी यही logo मिलेगा, Telegram channel पर भी यही logo मिलेगा और YouTube पर भी same logo मिलेगा, Class का जो आपका timing है वो 1.30 pm है, जो आपकी class आपको daily मिलती है, upload होती है, वो 1.30 pm पर होती है, जिसे आप किसी भी time दिन में देख सकते हैं, ठीक है? Next, देखो, the height of the girl was raised in centimeter and the result are as follows, क्यानि कुछ लड़कियों की height ना पी गई, कुछ लड़कियों की height ना पी गई, किसमें? centimeter में, अब उनसे related question हमें करने, what is the height of the tallest girl? tallest girl की height क्या है, सबसे पहले आपको क्या काम करना होगा मालू में, हाँ आप इनको sequence में लगाएंगे, यहां लगा लेते हैं, 128, 132, 135, 139, 141, 143, 146, 149, 150 and 151, ठीक है, यह आपने sending order में लगा दिया, अब किसकी height पूछिए, tallest girl, tallest girl की height कितनी है, देखते ही पता चल गया, क्या लिखेंगे, height of tallest girl is 151 cm, ठीक है, और shortest girl की पूछी है, तो first answer ही हो गया, second answer लिख दो, the height of shortest girl is, कितनी है, 135, 302, उनों की height पता चल गया, ठीक है, next रेक ही क्या दे रिखा है, what is the range of the data, range निकालेंगे, range, simple है, range से easy तो कुछ ही नहीं निकालना, ठीक है न, ठीक है, मैं direct सबको plus करके लिख देती हूं, ठीक है, direct सबको plus करके लिख देती हूं, आप लोग एक बार question में जरूर देखेंगे, have height more than the mean height, कौन-कौन सी है देखो, आड़ी दिख रही है, कितने से पूछा है, 141 से, so 1416, 1, 2, 3, 4 & 5, 43, 46, 49, 50, 51, ठीक है, that is 143, 146, 149, 151 & 153, यहां पर 151, ठीक है, यह आपके question number 9 complete हो गया, ठीक है, question number 9 के साथ आपकी exercise भी आज complete होती है, तो आप लोग revise करेंगे, जल्दी जल्दी revise करेंगे, लाइक, share, subscribe करने में बिल्कुल गंजूसी नहीं रहेंगे, और comment करके मुझे बताएंगे कि मेरी class आपको कैसी लगी, मेरा pattern आपको कैसा लगा समझाने का, easy है ना, अगर easy है, आप लोग follow कीजिए, अपनी note books पर और कीजिए, लेकिन हाँ, अगर teacher आपको बोलती है, कि आपको उनीके method से चलना है, तो आप लोग सीख लिजे इस method को, ठीक है, आप लोग सीख लिजे क्योंकि एक question को निकालने के, हमें कई method पता होने चाहिए, अभी हम question को निकाल सकते हैं, आज तो हम teacher के according चलेंगे, लेकिन जब आगे हम तयारी करेंगे किसी चीज की तो, हमें बहुत सारे method अगर पता होंगे, तो हम easily इन question का answer निकाल लेंगे, अगर एक method भूल जाते हैं, इसलिए आप सभी लोगों को बच प्रैक्टिस करते रहना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर करना है, तकि आपके friends को भी कुछ ना कुछ profit मिल सकें इससे, कल फिर मिलेंगे, एक exercise के साथ तब तक के लिए भेगते रहें, इसी तरह से हमारे साथ बने रहें, बाई बाई!